नमस्ते दोस्तों दोस्तों मैं मेरी YouTube channel Alpesh gardening में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों छः महीने पहले प्लास्टिक के पॉट में मैंने adenium का मेरा पौधा लगा दिया था, लेकिन दोस्तों मिट्टी सूखती नहीं है, मिट्टी गीली ही रहती है, चार पाँच दिनों तक मिट्टी गीली ही रहती है। तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम ना हो और मेरा adenium का पौधा सड़कर मर ना जाए, इसीलिए दोस्तों आज मैं ये प्लास्टिक के पॉट से adenium के पौधे को निकाल के सीमेंट के पॉट में लगाने वाला हूँ। दोस्तों वैसे भी आप प्लास्टिक के पॉट में adenium के पौधे को आराम से लगाकर ग्रो कर सकते हो, लेकिन दोस्तों एक बात ध्यान में रखें, गमले की मिट्टी एक डेढ़ दिन में अच्छी तरह से सूख जानी चाहिए। दोस्तों इस adenium में मुझे छः महीने में थोड़ा सा भी ग्रोथ दिखा नहीं है दोस्तों, वैसा का वैसा ही है जैसा मैंने प्लास्टिक के पॉट में लगाया था। दोस्तों काफ़ी सारे ईंट के टुकड़े मैंने नीचे रख दिए हैं ताकि ड्रेनेज सिस्टम अच्छी तरह से बन जाए। और दोस्तों मैंने कोई पोटिंग मिक्स बनाया नहीं है, गोबर की खाद और मिट्टी ली है। और एक बात दोस्तों, adenium में पोटिंग मिक्स बनाओ तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है दोस्तों, लेकिन मेरे पास बड़े कंकड़ मुझे मिले ही नहीं है दोस्तों, इसके लिए गोबर की खाद और मिट्टी से ही मैंने अभी फ़िलहाल इसी से काम चला लिया है। जैसा कि आप देख सकते हो दोस्तों, काफ़ी गीली मिट्टी है प्लास्टिक के पॉट में दोस्तों। मैं सुबह पानी डालता हूँ तो तीन से चार दिनों तक ऐसी की वैसी ही गीली की गीली मिट्टी रहती है दोस्तों, इसलिए मुझे डर था कि जड़ें सड़ ना जाए। वैसे तो दोस्तों मेरे पास adenium के काफ़ी सारे पौधे हैं दोस्तों, ये एक ही नहीं है, लेकिन दोस्तों वो सारे के सारे बहुत ही अच्छे और हेल्दी है और एक ही इस पौधे में प्रॉब्लम हुई है, तो इसी के ऊपर मैं बात करूँगा आज दोस्तों। और एक बात दोस्तों, ये जो adenium है वो आठ साल पुराना adenium है दोस्तों, देसी adenium ही था और इसके ऊपर मैंने 2021 में मई महीने में ग्राफ्टेड करके कलम लगा दी थी। और दोस्तों बारिश के समय में भी दोस्तों इनको मैं शेड में ही रखता था ताकि ज़्यादा बारिश ना लगे। वैसे तो दोस्तों सबसे अच्छी adenium की ग्रोथ बारिश के सीज़न में ही आपको देखने को मिलेगी, बारिश के पानी से काफ़ी अच्छी तरह से पौधे बढ़ते हैं। और एक बात दोस्तों, आप अगर adenium को पसंद करते हो और आप अपने घर पे लेकर आना चाहते हो adenium को, तो दोस्तों पहले आप मिट्टी के गमले या तो सीमेंट के गमले में ही लगाए दोस्तों, क्योंकि मिट्टी का गमला और सीमेंट का गमला खुद ही पानी को ऑब्जर्व कर लेते हैं और दोस्तों मिट्टी को आराम से सुखा देते हैं और प्लास्टिक के गमले में आपको वैसा दिखने को नहीं मिलेगा। इसी के कारण ज़्यादा समय तक मिट्टी गीली रहती है। और एक बात दोस्तों, अगर आपके घर में प्लास्टिक के पॉट में adenium का पौधा हो और अच्छी तरह से ग्रो कर रहा हो और मिट्टी भी अपने आप सूख जाती हो तो दोस्तों इसे चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं। और एक बात दोस्तों, मैं गर्मियों के सीज़न में हफ्ते में दो बार पानी डाल देता हूँ दोस्तों, और बारिश के सीज़न में सात आठ दिनों तक बारिश ना गिरे और मिट्टी अच्छी तरह से सूख चुकी हो तो ज़रूरत के हिसाब से पानी डाल देता हूँ। और सर्दियों के मौसम में हफ्ते में एक बार पानी डालता हूँ और थोड़ा कम पानी डालता हूँ। और दोस्तों adenium की रिपोर्टिंग हो चुकी है और दोस्तों इस गमले को मैं सूखने के लिए छोड़ दूंगा और तीन दिनों के बाद पानी डालूंगा।
और दोस्तों दो महीने हो चुके हैं और दो महीने में काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है मुझे दोस्तों। महीने में एक बार मैं एन पी के स्प्रे भी करता हूँ और जड़ों में भी थोड़ा सा दे देता हूँ दोस्तों, और ज़रूरत के हिसाब से कीटनाशक दवाई भी स्प्रे कर देता हूँ। और आप देख सकते हो तीन डाली है तो तीनों की तीनों डालियों के ऊपर काफ़ी अच्छी तरह से कलियाँ आ चुकी है दोस्तों। और मैंने आपको कहा था कि मेरे पास और भी adenium है, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट कर देना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि गार्डन से रिलेटेड वीडियो आप सारे दोस्तों के साथ शेयर कर सकूँ। मिलेंगे ऐसा ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ठीक है, बाय बाय।